सभी सम्मानित भाई बेहनों तता प्रदेश स्वासियों मैं बहुजन समाजपार्टी की और से अपनी बात देश के हिर्दे प्रदेश उत्तर प्रदेश में वर्तमान में ठारवी विधान सभा के लिए हो रहे आम चुनाओं में आप सभी की प्रत्यक्स हुए प्रसोप रूप से पूरी पूरी इमानदार भागेदारी की पुर्जोर अपील के साथ सुरू करना चाहता हूँ वैसे भी यूपी के वर्तमान आम चुनाओं को किसी भी पिरकार से कम करके ना आकें बलकि इसको जात पाद धरम संपरदाय आदी के भेदभाव तथा स्वार्थ आदी से उपर उठकर अपने जीवन की दिन पृति दिन जटिल होती जा रही महंगाई गरीबी बिरोजगार प्लायान की वैवस्ता जानमाल एव इज्जत आबरू की एशुरक्षा आदी की गंभीर समस्याओं के निदान के रूप में ही देखें तो बेहतर होगा तभी आप सभी मेहनत का समाज के लोगों की अपनी कमर तोड मेहनत का सही फल आपको वे आपके परिवार को यहां मिल पाएगा तथा आगे चल कर आप सभी लोग तनाव वे घुटन वाले महुल से निकल कर अपने अपने धंग से अपना इसांत तनाव मुफ्त वे सुखी परिवारिक जीवन जी पाएंगे आता है यह चुनाव आगे चल कर आपकी अपनी खुसी वे खुसाली का सही मार्ग पिरसस्त कर सकता है बसर्त कि आप विभिन पार्टियों की वादे खिलापी जुम्ले बाजी इसके संक्रिन राजनीतिक एजंडे के बहकावे में तथा फिर से दिये जा रहे लुभावने चुनावी वादे आदी के चक्कर में नाएं इन सब चुनावी चलावों वे इन चलाओं से गिरस्त जीवन अपने बहुत देख लिए और सह भी लिए इस से इन से आपकी समस्याओं का समाधान नहीं हो पाया बस रोजी रोजगार की ही प्रात्मिक्ता ही एक मात्र सही है कि आप लोग इस चुनावों में अपने एक बहु मुल्य ओट के समयधानिक हक की बदौलत यहां यूपी में सरोजन हिताय वे सरोजन सुकाय के आदर्स सिधान्त वे नीतियों पर चलने वाली आयरन लेडी बेहन कुमारी मायवती जी की जानी मानी वे पर्खी वी ऐसी सर कार पुन बना सकते हैं जो कहने में कम वे जन हित के काम करके दिखा दिखा कर जनता का भरोसा जीतने में ज्यादा विश्वास करती हैं यह बाते केवल कहने की नहीं है बलकि यह सरवदित विदित है कि मानिय पहन जी जो कहती है वे करती है उत्तर प्रदेश के लोगों ने अब तक चार बार उनका कलक सासन देखा है जिससे ये साबित है कि बीएसपी ही अकेली ऐसी पार्टी है जिसकी कथनी वेकरनी में अंतर नहीं है. जग जाहिर है कि बीएसपी की सरकार सबको सुरक्षा नियाय तथा गाउं दिहातों को भी विकास का भागीदार बनाकर अपना राजधरम निभाती है जबकि यहाँ यूपी के लोगों ने विरोधी पार्टीयों की सरकारों में राजनीती का अपराधी करन वे अपराध का र स्वेसपून इस्तमाल सत्ता में रहने पर अपने आपको कानून से उपर समझ कर जनता को अपनी मन मर्जी का बंदक गुलाम समझने का एहंकार बहुत देख लिया है जिससे मुफ्ती पाने का अब समय आ गया है स्वेभाविक है कि आप लोगों के एक एकोट की ताकत से बीएसपी की सरकार यहां सत्ता में पांचवी बार आ सकती है वैसे भी आप लोग आप तक ये अच्छी तरह से समझ चुके हैं कि लोगों की जातिगत वे धार्मिक भावनाओं आदी से खिलवार करने अपना राजनीतिक हित सादने वाली पार्टी इनकी सरकारें सरोसमाज के हित वे सुरक्षा वे इनका विकास नहीं कर सकती हैं इसलिए बीएसपी की सरकार में लोगों की रोटी रोटी भूमी हिनों को जमीन आवास वे इनकी सेहत शिक्षा वे सुरक्षा जैसी बुनियादी जरूरत वे सुईधाओं पर अधिक से अधिक ध्यान दिया जाता है अर्थात BSP सरकार में विकास का लाब गाउं-गाउं, गली-गली, शहर-शहर में गरीबों के साथ ही साथ सभी लोगों को बराबरी से मिलता है। जबकि दूसरी पार्टियों की सरकारों में कुछ मुठी भर पूंजी पतियों, धन्ना सेटों वे सत्ताधारी लोगों का ही विकास हो पाता है। होने का नाम नहीं नहीं ले रही हैं और आपका घर परिवार दुखों भरा जीवन घुट-घुट जीने को मजबूर है। ऐसे में ही यहाँ यूपी की लगभग दो तिहाई जनसंख्यार रोजी रोटी के आभाओं में थोड़े से सरकारी मदद के सहरे लाचार जीवन जीने को मजबूर हो रही है। क्या यह अती दुखत वे दुरभाग्यपूर नहीं है। यूपी के लोगों के इस दुरदसा वे वेश्थापूर जीवन को भी सरकारें अगर अपनी उपलब्दी मानती हैं तो आप फिर उस सरकार से आगे अपने भले की कोई अच्छी उम्मीद नहीं करें। तो यह बेहतर होगा। अब अंत में मुझे सभी प्रदेश्वासियों से यही कहना है कि सरोसमाज का हित बीएसपी में ही सुरक्षित है। तथा इसके आइरन लेडी बहन मायावदी जी के नेतुर्तों का अटल विश्वास सरोजन हितायवे सरोजन सुकाय की नीती के तहत चल कर कानून द्वारा कानून का राज के माध्यम से ही यहां सरोसमाज की सुरक्षा, सम्मान, विविकास का गुड गवर्नेंस सुनिचित क करना है, अब फैसला आपके हाथ में है, लेकिन हमेशा याद रहे कि आप अपने वोट के अधिकार का केवल सम्मान ही नहीं करें, बलकि इसे मूल अधिकार मान कर इसकी जी जान से हिफाज़त भी करें, इसलिए अमबेट करवादी पार्टी बी-एस-पी की आप सभी लोग खरीदा ना जा सके, कोई ओट लूटा ना जा सके, कोई ओट पढ़ने से ना रहे रह जाए, तथा जाती बिरादरी, पैसा, मंदिर, मस्जिद या मात्र भावनाओं के नाम पर कोई स्वार्थी अपने जाल में फसा कर आपके ओट का दुर्प्योग ना कर ले, अर्थात प खासकर समिधान निर्माता भारत अरतन परम पुझ्ये बाबा साब डाक्टर भीमरा उंबेट कर द्वारा हर महिला पुर्ष वे गरीब अमीर को एक व्यक्ति एक उट का समता वादी अधिकार देकर अपनी अच्छी अच्छी सरकार बनाकर अपना उद्दार समय करने का सप कर रहे हैं तथा बीएसपी जिस प्रियास में हमेशाही अग्रणी वे लगातार अग्रसर है जो बाबा साब डाक्टर भीमरा उंबेटकर का बताया हुआ रास्ता है यूपी में हो रहे वर्तमान विधानसभा आम चुनाओं में बीएसपी के उमीदवार को सफल बनाकर बह जी उत्तरपरदेश के बहु प्रतिशित विकास वे खुसाली में सम्मानित भागीदारी बनें अब अंत में यही खास अपील है कि आप अपनी पार्टी बीएसपी की एक बार फिर मजबूत सरकार बनाएं ताकि सत्ता की मास्टर चाबी के जरिये यहां जिंदिगी के हर प समाज में से भी समस्त गरीबों मजदूरों किसानों छोटे व्यापारियों महिलाओं यूवाओं बिरोजगारों आदी के जीवन को दुख तनाव वे ऐस्रक्षा आदी से निकाल कर उन्हें आतम सम्मान वे स्वेभिमान के साथ सुकी वे खुसहाल खुसहाल बनाया जा सके बी एस पी इसके लिए सदा आप सबकी हमेशा आभारी रहेगी धन्यवाद जैभीम जैभारत